हाई गाइस वेलकम तुमाय चैनल और गाइस आज मैं आपके लिए लेकर आए हो यह बोल्ड काजल लुक आई होप आपको यह काजल लुक अच्छा लग रहा होगा क्योंकि बहुत सी लड़किया होती है जिनको सिर्फ और सिर्फ मेकप में काजल लगाना पसंद होता है तो मै इनके लिए कुछ स्टेप्स लेके आई हो जिनसे वह अपने इस काजल लुक को बोल्ड बना सकती है लॉंग लास्टिंग बना सकती है स्मज़ प्रूफ बना सकती है जिससे जल्दी उनका यह लुक निकलेगा नहीं उनको बार-बार हैंकी से या किसी किशू से उसको साफन लुक अच्छा लग रहा हो तो प्लीज मेरी वीडियो एंड तक देखना तो चले स्टाट करते हैं वीडियो के साथ तो पहले आपको अपना बेस मेकप करना है जिससे मैंने करा हूँ है अपना बेस कंपीड कर लिया है आई बहुती नाच्रल करी है क्योंकि यह कोई अपना बेस काजल को लगाना है पहले इसे क्या होता है अगर आप अपर पे भी लगा लेते हैं अपर लाइश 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 वाटर लाइन उसको फिल्टरना बहुत इंपोर्टन है जैसे अब आप देख सकते हैं यह और इन में फर्क है ना देखिए वाइट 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 दिखे रहा है यहां पे बिल्कुल ब्लैक दिख रहा है तो आपको ठीक ऐसे ही करना है अब मैंने यह अपर और लोर दोनों लेश लाइन को कवर कर लिया है काजल से अब आपको इस काजल को थोड़ा सा अपने जो यह है आउटर लाइन इस पर लगाना है अब मैं लगाते हैं इसको आप दिस आप यह जो अप्लिकेशन यह आप अपने लोर लैश के नीचे से लगाएं तो अच्छे से लगेगा क्योंकि आपको इस जो आपके पांडरी है आई की लैक जो आपकी बॉर्टर लाइन उसके बिड़कुल पास में नगानी है तो अप्वेशन नगा लिया है अब आपको क्या करना है आपको एक बॉल्ट काचित का लुप चाहिए लैक आपको चाहिए यह थोड़ा सा स्मज लगे तो अब ही देखिए अभी यह बिल्कुल एकदम स्ट्रेट लाइन जैसे लग़े आपको क्या करना है आपको एक पर मीड़ा आपनी कोई भी या तो एक आइस आइस या गिए जो ्सको लिजिए आपकोई भी चेक्ते आइस हमें। ऐसके लिसक पर ब्लाइट करें भाइस तो निघी दोनुकि या ज़िए kणि अपनी आइशाड़ लिए ब्रुट गे चुह हमके. कि यह जो ब्लैक शेड है इसको प्लेस करेंगे और अपनी आई को एक यू नो कि स्मज़ लूग देने के लिए मैं एक दूसरे स्मज़ ब्रश का यूज करूंगी अब हम एक ब्राउन शेड लेंगे यह वादा डाउन और उस से अपने इस जो हमने काजय लगाया है बॉटर लाइन पर नीचे आउट लाइन जो करेंगे उसको स्मज करेंगे से एक बहुत अच्छा लूग आए तो आपको दिखाते हूं आप स्मज़ जो ब्रश होता है आई शेडो के साथ जो आता वो भी उसका सकते मेरे पास यह है तो देख सकते हैं मैंने स्मज कर लिया है तो यह मेरे स्मज हो चुका है अब मैं अपनी एक आई को कंप्रिक करते हूं लाइक मस्कारा लगाए इननर कॉर्नर्स हाइलाइट करके फिर मैं आपको एक कंप्रिट लुक दिखाते हूं अब मैं मस्कारा लगाऊंगी लोवर लैश पर अपर लैश पर दोनों पर और अपने आई लुक को कम्प्रीट करूँगी क्योंकि मैं इसमें आईशाड़ लिए लगा रही क्योंकि मुझे आपको ये काजल का लुक शो करना है ये होगा मेरा मस्कारा डन और मैंने मस्कारा लगा लिया है अब मैं अपना इनर कॉर्नर हाइलाइक करूँगी बट पहले अब दोनों आई कम्प्रीट करती हूँ फिर माप से मिलती हूँ तो ग्राइज ये था मेरा फाइनल लुक मेरे काजल का आप देख सकते हैं और मैंने कोई आई शाइड़ नहीं लगाई है मैंने सिफ और सिफ मस्कारा लगाया है ताकि आपको अच्छे से मेरा जो काजल का लुक है वो दिखें क्योंकि बहुत सी गर्ल्स होते हैं जिनको ऐसे वाटर लाइन पे काजल लगाना पसंदा नीचे वो कोई आईशाड़ मस्कारा नहीं लगाती तो उनके लिए मैंने टिटोरियल बनाया है ताकि वो अच्छे से समझ पाएं कि काजल को कैसे समझ करना है और कैसे उसको एक बह पाएं कि करने निए बनाया है वाट गे काजल को घुड बनाया है व ***